नमस्कार, मैं हूँ शकील खान। इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दीपक जोशी जी। हम उन्हीं से जानना चाहेंगे कि मध्य प्रदेश में अब भाजपा ने विधायक दल का नेता चुन लिया है और डॉक्टर मोहन यादव मध्य प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री होंगे। भैया, सबसे पहले MP Tak में आपका स्वागत है।
धन्यवाद, नमस्कार।
भैया, मोहन यादव जी जो कि लगातार तीसरी बार विधायक बने हैं, देवास से काफ़ी नज़दीक है उज्जैन, आपके भी पुराने साथी रहे हैं, मध्य प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री होने जा रहे हैं और तमाम दिग्गजों को दरकिनार करके भाजपा आलाकमान ने फैसला लिया, किस रूप में देखते हैं इसे?
मैं तो जनसंघ से ही इस परिवार से रहा हूँ और मेरे पिताजी का तीन तीन बार मैंने सिलेक्शन इलेक्शन देखा है। सौ सतहत्तर में वो जनता पार्टी विधायक दल के नेता चुने गए थे। उसके बाद जब नब्बे में पटवाजी की सरकार आई तब भी कमोबेश मेरे पिताजी को विधायक दल का नेता चुनने का मौका आया था और आपको याद होगा 2003 में भी उनका नाम तेज़ी से चला था। तो मुझे शायद पहली बार लगा कि BJP इतनी ज़्यादा बिखरी बिखरी संभवतः पहली बार दिखी। निर्णय तो BJP में उस समय भी होते थे, अटल जी आडवाणी जी ने बोल दिया या ठाकरे जी प्यारेलाल जी ने बोल दिया, सब लोग उसे मानते थे। और जोशी जी तो फटकारते थे, लोग ऐसा कहते हैं कि जोशी जी फटकार देते थे। लेकिन इतना होने के बाद मुझे नहीं लगा कि इतनी अनुशासित पार्टी कही जाने वाली पार्टी को छः सात दिन बाद इतना बड़ा निर्णय जो लिया और उसमें भी घुमा फिरा के जिस प्रकार से राष्ट्रीय स्तर के लोगों को विधानसभा का चुनाव लड़ाया गया तो लगा कि चेहरा मोहरा चेंज होगा, लेकिन चेहरा मोहरा इनमें से कोई होगा, लेकिन वो चेहरे मेरे नहीं होके एकदम नया चेहरा लेके आया गया। तो मुझे लगता है इसमें जमा ये तो चूँकि BJP का अपना पक्ष हो सकता है कि उनको जिनको लाना वो लाएंगे। विधायक दल का चुनाव हुआ कि नहीं हुआ ये तो मैं नहीं जानता, क्योंकि एक सौ तिरसठ विधायकों से एक घंटे के अंदर राय ले ली गई। मुझे समझ में नहीं आया कि हाथ खड़े करवा के लिए या कोई मशीन होगी जैसे वोटिंग मशीन से इन्होंने वोट को परिवर्तित कर दिया, कोई ऐसी मशीन होगी जिससे अंतर्मन को पहचान लिया होगा BJP के हाईकमान के लोगों ने कि किसका अंतर्मन किधर है, और अंतर्मन भी उस तरफ जिस तरफ जिसका कोई नाम लेवा नहीं उसका नाम उभर के आ गया। मोहन यादव की क्या खासियत है, मुझे तो ये समझ में नहीं आया। उनका परफॉर्मेंस क्या है ये मुझे समझ में नहीं आया। लेकिन चलिए ठीक है, ये उनका आपसी मामला है। मोहन जी मेरे विद्यार्थी परिषद के सहयोगी साथी है, मैं तो उनको बधाई और शुभकामनाएं दूंगा। एक अच्छा चेहरा है, युवा चेहरा है, हमारे ज़िले के पास का चेहरा है, हमारे ज़िले को भी उनकी सत्ता का लाभ मिलेगा। लेकिन दूसरी तरफ मैंने जैसे कहा कि BJP एक बिखराव की तरफ जा रही है और इस बिखराव में जो एक कहा जाता है कि निर्णय के साथ तानाशाही पूर्वक निर्णय लादना, ये प्रवृत्ति BJP में तेज़ी से बढ़ती जा रही है।
और मुझे लगता है इसका नुकसान BJP को आगामी समय में भुगतना पड़ेगा।
नहीं, आपको नहीं लगता कि बड़े छत्रपों को दरकिनार कर ये कोई आला कमान की एक रणनीति हो सकती है, सेकंड लाइन लीडरशिप को डेवलप करने की शुरुआत?
देखिए, सेकंड लाइन तैयार जब की जाती है जब फर्स्ट लाइन पूरी तरीके से आउटडेटेड हो या फर्स्ट लाइन और सेकंड लाइन का सामंजस्य होता है। जनसंघ और BJP में होता आया है, हम मैंने बहुत नज़दीक से इस चीज़ को देखा है। आज भी जो लाइन अप थी, जैसे प्रहलाद पटेल जी, नरेंद्र सिंह तोमर जी, शिवराज जी, आपके बी डी शर्मा जी, ये जो नाम थे पाँच छः, ये नाम कोई एकदम आउटडेटेड नहीं थे, लेकिन इनको साथ लेकर सामंजस्य बनाकर कोई निर्णय इनके बीच का होता तो मेरे ख्याल से ज़्यादा ठीक होता। निर्णय लिया गया, अब वो किस परिप्रेक्ष्य में लिया गया, मुझे तो ये लगता है कि शायद वोटों की राजनीति को इससे जोड़ा गया है। आपको याद होगा कि अब लोकसभा चुनाव है, सबसे ज़्यादा लगभग डेढ़ सौ सीटें मध्य उत्तर प्रदेश और बिहार से आती है, और वहाँ दो बड़े कद्दावर यादव नेता, एक माननीय अखिलेश यादव जी उत्तर प्रदेश में और तेजस्वी यादव जी बिहार के अंदर, वो झारखंड को भी प्रभावित करते हैं और अखिलेश जी उत्तराखंड को भी प्रभावित करते हैं, थोड़ा बहुत हिमाचल को भी, हरियाणा को भी प्रभावित करते हैं। तो ऐसे दृष्टिकोण में दस डेढ़ सौ सीटों पर बड़े यादव नेता के रूप में दोनों स्थापित हैं। BJP को इसकी तुलना में कोई यादव नेता था नहीं, तो BJP ने सोचा कि क्यों ना हम एक कार्ड के तौर पे एक यादव का नाम लें और यादव को उछालें, जो कि संघ की पसंद भी थे, वो संघ के एक अच्छे कार्यकर्ता हैं, विद्यार्थी परिषद में लंबे समय तक काम किया, तो इस नाते से शायद संघ का भरोसा भी था और पार्टी के ऊपर हाईकमान को अपने वोटों की चिंता थी, तो वोटों के आधार पर उन्होंने तय किया कि क्यों ना हम एक यादव चेहरे को यहाँ मध्य प्रदेश में लिया है, क्योंकि वहाँ योगी जी को हटाया नहीं जा सकता, बिहार में भी उनकी स्थिति नहीं है कि वो मुख्यमंत्री बना पाए, तो यादव चेहरा उनको चाहिए था और यादव चेहरे के रूप में शायद मोहन यादव जी को स्थापित करने का प्रयास किया गया। और अभी भी कयास यही लगाया जा रहा है कि नाइट वॉचमैन है। <laughs> लोकसभा चुनाव के बाद शायद इनकी पारी का या तो अंत अपने आप हो जाएगा या पार्टी इनको नाइट वॉचमैन के तौर पे या तो हिट विकेट आउट करवाएगी या जो भी आउट करवाएगी, जो भी पार्टी तय करेगी तो उनका विषय।
फिर कौन होगा लोकसभा के बाद?
लेकिन जो एक घुमा फिरा के बात आती है मुझे लगता है, और पार्टी अगर युवा चेहरे को लेके आना चाहती थी तो आकाश विजयवर्गीय का क्या दोष था, जालम सिंह पटेल का क्या दोष था? मुझे तो समझ में नहीं आया कि युवा किस प्रकार से आते हैं, युवा किस प्रकार से जाते हैं। अगर युवा का स्थानापन्न करना तो, लेकिन पार्टी का उनका विषय है। मैं तो आज पार्टी से बहुत दूर हो गया हूँ, लेकिन एक कांग्रेस के कार्यकर्ता होने के नाते, क्योंकि मध्य प्रदेश में एक अच्छे नेतृत्व की आवश्यकता थी, परिवर्तन उन्होंने किया, अच्छा नेतृत्व अपने कामों की बदौलत भाई मोहन यादव जी प्रदर्शित करें, उच्च शिक्षा मंत्री रहे हैं, खुद छात्र नेता रहे हैं, पीएचडी होल्डर रहे, मतलब पढ़, पढ़ने में भी उन्होंने डॉक्टरी हासिल की है। तो ऐसे दृष्टिकोण में महारत के आधार पर बाबा महाकाल की नगरी से आते हैं। बाबा का तो बहुत भोलेपन के साथ साथ सांदीपनी कृष्ण भगवान वहाँ पड़े हैं, भगवान चिंतामन वहाँ विराजमान हैं, बाबा भैरवनाथ विराजमान हैं, बहुत आध्यात्मिक नगरी से आते हैं जहाँ पे हम सब कयासों को लगाते हुए आध्यात्मिक तौर पे भी अगर कहें तो मोहन यादव जी इस पारी में सफल हों और सफलता के साथ मध्य प्रदेश को वाकई में उस, उस विकसित प्रदेश की तरफ ले जाए जिसकी कि शिवराज जी लगातार कहते आए। और कहने के साथ आज ही मैं कहीं सुन रहा था कि हमारे यहाँ गरीबी जो आज़ादी के समय थी वो आज भी वहीं की वहीं है। तो हमने गरीब बढ़ाए कि गरीब कम किए? एक तरफ हम नारा देते कि हमने स्वर्णिम मध्य प्रदेश बना दिया, बीमारी मध्य प्रदेश से, तो क्या है मध्य प्रदेश है क्या? आज मध्य प्रदेश को तो सबसे बड़ी आवश्यकता है शिक्षा के क्षेत्र में हमारा बड़ा हब बनना चाहिए मध्य प्रदेश। हम मध्य में स्थित हैं स्थित हैं। जीएसटी का जितना फ़ायदा मध्य प्रदेश को मिलना चाहिए इंडस्ट्री लाइन में वो हमको मिल नहीं पाया। तो ऐसे दृष्टिकोण में इन चीज़ों को फोकस करके बच्चों को रोजगार मिले, इस चीज़ों की चिंता मोहन यादव जी करेंगे तो वाकई में बहुत अच्छा होगा। मैं आपके चैनल के माध्यम से उनको अपनी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ।
लेकिन आपको नहीं लगता भैया कि भाजपा का नारा था एमपी के मन में मोदी, मोदी के मन में एमपी, नारे के उलट यहाँ ये देखने को मिल रहा है कि एमपी के मन में मोदी है और मोदी के मन में बजाय शिवराज के मोहन, क्या कहेंगे?
अब मैं तो आज के कयासों पे कुछ मतलब जिस प्रकार के कमेंट्स आ रहे हैं, नहीं जिस प्रकार के कमेंट्स आ रहे हैं उस कमेंट्स को देखने के बाद जनता परिवर्तन तो चाहती थी।
सारे अनुमान धरे की धरे रह गए।
मध्य प्रदेश की जनता नहीं चाहती थी कि यहाँ पर मुख्यमंत्री के रूप में रिपीटेशन हो। लेकिन बीजेपी ने जिन चेहरों को लेकर, आप एक तरफ आप कहते हो कि सिंधिया जी को लेकर उस समय चुनाव लड़ा गया, मुख्यमंत्री का मतलब दूल्हा किसी को दिखाया गया और शादी किसी से कर दी गई। अब यहाँ तो नरेंद्र सिंह जी को दूल्हा दिखाया गया कि चंबल में वो मुख्यमंत्री होंगे, मालवा में दिखाया गया कि कैलाश विजयवर्गीय जी मुख्यमंत्री होंगे, महाकौशल में दिखाया गया कि प्रहलाद जी मुख्यमंत्री होंगे, विंध्य में दिखाया गया कि गणेश सिंह जी मुख्यमंत्री होंगे। तो क्या आपने उस परिपाटी का कहीं ना कहीं पालन किया क्या? मुझे समझ में नहीं आया। लेकिन पार्टी का उनका निर्णय, मैं ये, ये कह सकता हूँ कि निर्णय जो भी हुआ मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में अगर ठीक से संचालित हुआ तो ठीक निर्णय होगा, नहीं तो मुझे नहीं लगता कि आने वाले लोकसभा चुनाव के दृष्टिकोण से भी कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए सहायक होगा, बीजेपी के लिए घातक निर्णय साबित होगा।
बीजेपी के लिए घातक निर्णय साबित होगा। भैया, आपने मतदान के बाद और परिणाम आने के पहले ये कहा था कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस 135 प्लस सीटें लाएगी, लेकिन नतीजे अप्रत्याशित और चौंकाने वाले आए। अब जब बीजेपी ने अपने विधायक दल के नेता का चयन कर लिया है, ऐसे में विपक्ष की भूमिका क्या होगी सरकार को घेरने की?
देखिए, मैं हार के बाद कमलनाथ जी से पहली बार मिला था, पर कल ही मेरी मुलाकात उनसे हुई। उन्होंने सबसे पहले मुझसे कहा कि दीपक, मैं तो राजनीति में तब आया था जब माननीय इंदिरा जी और संजय गांधी जी दोनों चुनाव हार गए थे। मैं नया नया आया था, महाराष्ट्र का प्रभारी था यूथ कांग्रेस का।
और मैं उस समय की स्थिति देखने के बाद मुझे लगता है कि राजनीति में दौर एक जैसे नहीं रहते। हम अपने काम के दम पर इस दौर को परिवर्तित कर सकते हैं और इसको करने का मुद्दा हम लोगों में होना चाहिए। और तुम जैसे कार्यकर्ता में ये चीज़ हो सकती है, इसलिए मैं जानता हूँ कि तुम अपना धैर्य नहीं खोते हुए अपने काम पर लगो। जब उन्होंने बताया कि सर मैं आज क्षेत्र से आया हूँ, तो उन्होंने बाकायदा शाबाशी देकर मुझे कहा कि अपने काम में लगे रहो और अब हमारा लक्ष्य लोकसभा चुनाव होना चाहिए। लोकसभा चुनाव में हम किस प्रकार से हमारी रणनीति में जो कमजोरियां हैं, जो हमारे कार्यकर्ताओं को हम जनता तक नहीं पहुंचा पाए या हमारी योजनाओं को नहीं पहुंचा पाए, उसको कैसे कमी आकलन करके हम मध्य प्रदेश के अधिकतम लोकसभा सीटों को चुनाव जीते, इस पर हमको ध्यान केंद्रित करना चाहिए। मैंने अपनी तरफ से उनको दो बातें बताई कि कांग्रेस में कमलनाथ जी ने खुद ने स्वीकार किया था कि बीजेपी से कांग्रेस नहीं आती, बीजेपी के संगठन से आती है। कहीं ना कहीं कमियां हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं। दूसरा, मुझे लगता है कि धनबल और बाहुबल का जो उपयोग इस चुनाव में हुआ है वो मेरे ख्याल से इस चीज़ की पराकाष्ठा थी। मैंने दो चीज़ देखी कि कांग्रेस के जो टिकट के दावेदार थे उनको या उनके समर्थकों को बड़ी धनराशि देकर खरीदा गया। मैं इसका कोई उदाहरण जब मौका मिलेगा तो सौ उदाहरण पेश भी कर दूंगा। और दूसरा, शासन तंत्र का दुरुपयोग आपने देखा कि बैलेट पेपर जो कि पोस्टल बैलेट होते हैं उसमें बहुत से निशान एक जैसे लगे थे। मैंने कुछ लोगों से पूछा, बोले हम पे दबाव डाला गया था कि आपको निशान इस प्रकार के लगाना है। तो ये तो हुआ ही हुआ, लेकिन निचले तेवर का जो हमारा प्रशासनिक सहयोगी था, जिसे हम पंचायत का सचिव कह सकते हैं, पटवारी कह सकते हैं, शिक्षक कह सकते हैं, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता कह सकते हैं, इनको दो तीन दिन में बहुत प्रेशर डाला गया कि अगर आपकी पोलिंग से कांग्रेस हार जाती है या आपके सामाजिक पोलिंग से हार जाती है तो इसका नुकसान आपको खामियाजा उठाना पड़ेगा। तो एक उपभोग की स्थिति में उन्होंने बहुत तेज़ी से परिवर्तित किया और लगभग एक अच्छे वोटों को उन्होंने हम तक पहुंचने के लिए रोका और वो वोट कहीं ना कहीं बीजेपी को मिला है।
तो देखा और सुना आपने, ये थे पूर्व मंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दीपक जोशी, जिनका ये कहना था कि भाजपा आला कमान ने किस तरह से मध्य प्रदेश में नए चेहरे को भाजपा विधायक दल का नेता चुना है और डॉक्टर मोहन यादव आखिर क्यों मध्य प्रदेश के अगले मुख्यमंत्री बनाए जा रहे हैं। जाहिर सी बात है, उनका ये कहना था कि लोकसभा चुनाव में यूपी बिहार की कई सीट जो है ओबीसी वर्ग से आती है, यादव समाज का बाहुल्य है, तो इन्हीं सब जातिगत समीकरणों को मद्देनजर रखते हुए शायद भाजपा आलाकमान ने यह फैसला लिया है। शकील खान, MP Tak, देवास। और मध्य प्रदेश से जुड़ी तमाम बड़ी खबरें देखने के लिए बने रहिए MP Tak के साथ।